ब्रहस्पतिवार ब्रत का महत भगवान ब्रहस्पतिदेव की पूजा अर्चना के लिए ब्रहस्पतिवार को ब्रहस्पतिवार की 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 ब्रहस्पतिवा इस ब्रत से धन संपत की प्राप्ती होती है, निसंतानों की पुत्र प्राप्ती होती है, परिवार में सुख संथी वनी रहती है, सभी आनंद पुर्वक्त रहते हैं, ब्रत करने की बिधी ब्रहस्पती बार को सुर्योदय से पाले उटकर असनानादी से निवरित होकर भगवान ब्रहस्पत देव का अस्वरन करते हुए ब्रत का आरंब करना चाहिए, उपासक को घर के किसी कप्ष में छोटा अथवा बड़ा पूजा अस्थल बनाकर उसमें भगवान ब्रहस्पती देव कोई प्रतिमा की अस्थापना करनी चाहिए, घर के समीप किसी मंदीर में जाकर भी भगवान ब्रहस्पत देव की पूजा की जा सकती है, भगवान ब्रहस्पती देव पीले रंग के पुस्प और पूजा की पीले रंग की सामगरी को विशेश रूप से पसंद करते ह इसलिए असनान के बाद पीले रंग के बस्त्र धारन करने का विसेश महत्तु बताया गया है पीले रंग के पुस्ट केले और पीले चंदन से भगवान ब्रस्वत देव की पूजा का विधान है ब्रस्वत्वी बार के ब्रत में उपासक को पूरे दीन में एक ही समय भोजन करना चाहिए भोजन में चने के दाल का सेवन और दूसरे पीले रंग के खाद्य पदार्थों का ही सेवन करना चाहिए ब्रत करने वाले प्रूस ब्रस्वत्वितार को दाढ़ी वसीर के बाल न कटाएं पूजा के समय भगवान ब्रस्वति देव से जो मनोकामना प्रकट की जाती है वे उस मनोकामना को पूरा करते हैं इस ब्रत में ब्रतो कथा पढ़ने और स्रवन करने का विशेश महत्तो है